Hello what's up guys, welcome back to another game play video. आज हम फिर से खेलने जा रहे हैं Minecraft का सबसे खतरनाक चैलेंज स्काई ब्लॉक चैलेंज। तो चलिए स्काई ब्लॉक चैलेंज को शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहला मेरा एक गोल था कि मैं अपना घर बनाऊं सबसे पहले, क्योंकि अब के वाला आ चुका था फेस, क्योंकि उसमें मॉब भी आ सकते हैं और मुझे एक छिपने उनसे छिपने के लिए ठिकाना, जैसे अगर मेरे वर्ल्ड में मॉब स्पॉन हो गए तो मुझे मुझे उनसे बचने के लिए भी कुछ ना कुछ चाहिए था। इसके लिए मैं, मैंने एक घर बनाना शुरू कर दिया। मैं ये घर टेम्परेली ही बना रहा था क्योंकि मुझे इसे बचने का ठिकाना चाहिए था। बाद में भी हम अपना बहुत अच्छा सा घर बनाएंगे, क्योंकि आज का फेस मुझे कंप्लीट करना है किसी भी हाल में, तभी मैं ये घर बना रहा हूँ। सबसे पहले मैंने कुछ क्राफ्टिंग की चीज़ें बना ली क्योंकि मेरा घर अभी बन चुका था। फिर मैंने माइनिंग स्टार्ट कर दी। तो गाइस कोल ब्लॉक तोड़ने के बाद मेरा पहली बार किसी मॉब से सामना हुआ इस वर्ल्ड में, वो जो कि एक स्पाइडर थी जिसे मैंने खाई से नीचे फेंक दिया। फिर दूसरी बार फिर से वही स्पाइडर वहाँ पे आ गई। फिर मुझे एक चेस्ट मिली जिसके अंदर बहुत सारे एरो और आयरन इंगट थे। मैंने उन सभी को अपनी इन्वेंट्री में रख लिया। फिर मुझसे एक ज़ॉम्बी टकराना, बचकाने ज़ॉम्बी टकराने आ गया, जिसने मेरी एचपी बहुत लो कर दी क्योंकि मैंने कभी भी सेपरेट कंट्रोल में नहीं खेली Minecraft. फिर मैंने कुछ कैंडल्स बनाए क्योंकि मैं चाहता था कि वहाँ मेरे वर्ल्ड में स्पॉन ना हो किसी भी हालत में। स्काई ब्लॉक से आने हो तो आ सकते हैं पर स्पॉन नहीं होने चाहिए थे। इसके लिए मैंने सबसे पहले वहाँ पे कैंडल लगा दी अपने वर्ल्ड में। फिर मुझे एक और चेस्ट मिली जिस चेस्ट के अंदर एक लावा बकेट थी जिसकी मुझे ज़रूरत थी, और एक ग्लास फर्नेस और थोड़ा सा ब्रेड और एक पिकेक्स थी जिसकी मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, क्योंकि अब मैं कोबल स्टोन जनरेटर बना सकता था। मैंने कुछ क्राफ्टिंग की ब्लॉक्स की और मैंने ग्लास फर्नेस प्लेस कर दी। उसके बाद मैं सो गया। फिर जैसे मैं सुबह उठा मुझे एक प्लेस बनाना था जहाँ पे मैं स्टोन जनरेटर बना सकूँ, कॉबल स्टोन जनरेटर, क्योंकि मेरे पास लावा तो था और मेरे पास वाटर बकेट भी थी जिसे मैंने अपने फार्मिंग वाले हिस्से में डाल रखा था। मैं उसे वहाँ से ले आऊँगा। सबसे पहले मैंने एक स्मूथ एक प्लेस सा बना दिया जहाँ पे मैं उसे बना सकूँ। फिर मैंने उसे बनाना शुरू कर दिया। फिर मैंने वहाँ पे एक, एक साइड एक स्लैब प्लेस किया।
एक साइड एक स्लैब प्लेस किया और इस स्लैब के अंदर डालना होता है हमें वाटर। तो मैंने फटाफट से वहाँ से वाटर लिया और उसके अंदर डाल दिया। फिर मैंने दूसरी साइड में लावा बकेट डाली और हमारा स्टोन जनरेटर बन के तैयार हो चुका था। फिर मैंने वहाँ पे थोड़ा सा स्टोन की माइनिंग की और मैं माइनिंग करता रहा वहाँ पे थोड़ी देर, क्योंकि मुझे अपने फ़ार्मिंग वाले हिस्से को भी बड़ा करना था। तो गाइस कुछ देर माइनिंग करने के बाद मुझे याद आया कि मुझे अपना फ़ार्मिंग फार्म फार्म भी थोड़ा सा अपग्रेड करना था, उसे थोड़ा बड़ा करना था। फिर पर मेरे पास ज़्यादा मड भी नहीं थी, डर्ट भी नहीं थी, जिसकी वजह से मैं इसे ज़्यादा बड़ा नहीं कर पाया। मैंने इसे थोड़ा सा बड़ा किया, फिर उसके बाद मैं फिर से अपनी माइनिंग पे चल पड़ा। उसके बाद एक काव और स्पॉन हो गई। काव पे काव आए जाती थी, मैंने मार नहीं चाहता था क्योंकि मुझे बुक शेल्फ भी कभी ना कभी बनानी ही होगी अगर मेरे पास एन्चाइनमेंट टेबल होगा। फिर उसके बाद मैंने उस फार्म को बड़ा करने की थोड़ी बहुत कोशिश की। मेरी डर्ट पूरी तरह से ख़त्म हो गई, पर मैंने कॉबल स्टोन जनरेटर से कॉबल स्टोन ले ली थी, जिसकी वजह से मैं अब कॉबल स्टोन का एक बढ़िया सा प्लेस बना रहा था जहाँ पे मैं अपनी farming farming farm animal farm बना सकूँ। मैंने अपनी चेस्ट से छोटे से फेंसेस लाए और यहाँ से जाना बहुत मुश्किल था और मैं जा नहीं सकता था, मुझे नीचे गिरने का डर था, इसलिए मैं फिर से घूम फिर के एनिमल फार्म के अंदर से आया। फिर इसके बाद मैंने वहाँ पे एक फिर मैंने उसे थोड़ा और बड़ा करना चाहा क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा बड़ा चाहिए था, क्योंकि अब तो एनिमल स्पॉन होने थे, उन्हें ब्रीड में करा नहीं रहा था, वरना वहाँ पे बहुत ज़्यादा तादाद हो जानी थी। तो गाइस अगर आपको ऐसी स्किनें पहननी है जैसे मैंने पहनी है आयरन मैन की, कैप्टन अमेरिका की, किसी भी स्किन, चाहे वो लोगी की हो, टेक्नो गेमर्स की हो, किसी की भी स्किन पहननी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जाके बोलना। और अगर आपको उसमें इंटरेस्ट होगा तो मैं आपके लिए एक सेपरेट वीडियो लेके आऊँगा जहाँ से आप एक स्किन डाउनलोड कर सकते हो without any money skin download कर सकते हो और उसे इक्वेट भी कर सकते हो Minecraft में ही। फिर गाइस मैंने यहाँ पे फेंसेस लगाना शुरू कर दिया।
फिर मैं एक ऐसा एरिया बनाना चाहता था जहाँ से मैं अंदर जा सकूँ पर मेरे एनिमल बाहर ना आ सकें। पर मुझे वैसे पता था भी अगर हम कोने वाला ब्लॉक तोड़ लेते हैं, फेंस तोड़ लेते हैं तो वो अंदर नहीं आ पाते हैं। फिर भी मुझे थोड़ा सा डाउट लगा, इसके लिए मैंने उसे पूरा ही कवर करना चाहा। पूरे कवर करने के बाद मैंने जो फेंसेस लगाए थे बाकी के वो मैंने तोड़ दिए अंदर वाले, ताकि वो खुले एरिया में घूम सकें। फिर भी वो आए नहीं। फिर मैंने सारे फेंसेस तोड़ दिए, फिर भी जानवर अंदर आ ही नहीं रहे थे, खुले नहीं हो रहे थे। फिर उसके बाद मेरे पास थोड़ी सी वीट थी, उससे मैंने उन्हें अंदर की तरफ फैला दिया। फिर उसके बाद मैंने एक कॉर्नर वाला ये तोड़, फेंस तोड़ दिया, क्योंकि कॉर्नर से वो बाहर नहीं आ सकते, पर मैं अंदर जा सकता हूँ। पर ये मुझे जगह नहीं थी। फिर जाके मैंने वो कॉर्नर वाला ब्लॉक फेंस तोड़ दिया, पर ये बाहर नहीं आ सकते थे और मैं अंदर जा सकता था। गाइस फिर उसके बाद मैंने फिर से अपनी माइनिंग करना शुरू कर दिया। और गाइस मुझे एक और चेस्ट मिली जिसके अंदर एक शॉर्ट थी और कुकड पोटैटो थी, बेक्ड पोटैटो। फिर उसका मैंने फिर से माइनिंग करना शुरू कर दी। और गाइस मुझे यकीन नहीं हुआ जब मेरे सामने बेडरॉक आ गया और हमारा सेकंड फेज भी कंप्लीट हो गया। तो गाइस आज के इस एपिसोड में हमने फार्म बनाया, अपना घर बनाया। अगर आपको एपिसोड पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को जल्दी से आप सब्सक्राइब करें, जहाँ पे भी आपको नीचे सब्सक्राइब का बटन आ रहा है। और guys thanks for watching guys, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में। See you again.